आज हम बात करेंगे स्तिवरतंगन हत्या कांड के बारे ये वो कांड है जिसने सुदामा पुरुपकाओं राइबरेली और अमिठी को हिला कर रहे तिक्षक और उसके परिवार के सदस्यों की दुर्दान तरीके थे हत्या कर दी जाती है इसको लेकर जहां लोगों में गम और आक्रोस है तो वहीं कुलिस्ट पर भी सवाल उठाएगा इस हत्या कांड की मुख केमेस्ट्री जो है वो पूनम और आरोपी चंदन के बीच के रिष्टे की बताते हैं कि ये केमेस्ट्री दो हजार अठारा से उस दोरान पूनम ने राइबरेली के एक निजी अस्पताल में जोकि नहरु नगर में है वहां पर जुरुवा बच्चों को जन गी एक बेटी जो जिसका नाम समिक्षा रखा गया और एक बेटा बेटे की हालत खराब रही तो उसी दोरान उस हास्पिटल में लैप टेक्न के रूप में काम का नेवला चंदन पूनम और तुनील के नजदीक आदे मदद की गई लेकिन बच्चे की जिन्दगी नहीं रखाए इस घटना ने पूनम को हीतर से तोड़ कर रख दिया जिस पर उतको इस पल के लिए इस पल और इस मोमेंट पर अगर किसी ने सहारा दिय तो चंदन के दिमार में क्या चल लाता यह ना उस दवरान तूनम जान सकी और नहीं सिच्छक सुनील को जानते थे आप सुनील और तूनम के रिष्टे कैसे थे गाहों में तो सुनाई पड़ता था रठे संबन ने थे उनके इन माम लोग लेकर उदास है आप लोगों से कि How can you Ci support को नहीं मिली गाहों की तरब से ना इनके घरफौ्य लोह नहीं को कुछ बताया है सिवरतन हर पिल दिलिक कर दिर आपकॉ जितने लोगों को भीतर तक हिला दिया, जब कभी भी इस कांड की बात आएगी तो लोग हिल जाएगी, बात हो रही थी पूनम और चंदन के रिस्त्री, 2018 में जब कूनम ने जुड़ा बच्चों को जन्र दिया और वहीं से चंदन से की नजदी किया बढ़ी, चंदन एक सातिर दिमाग का विक्ति था, उसमें पूनम के मनोबिग्यानिक धंग से पूनम के दिमाग को समझा पढ़ा, और जिस समय पूनम को किसी के साथ और संबल की जरूत थी, चंदन ने तुरंट उसका साथ की गया, और उसके बाद ये घटना करम धीरे धीरे बढ़ता चला गया, दोनों के बीच के नजदी किया बढ़ती चली गई, इतनी नजदी किया बढ़ती चली गई, कि जो पूनम का पती सुनील था, उसको इस से एक अजीग तर को जाहि नहीं किया, नहीं परवार के सामने, नहीं अपने अपने दोस्तों के सामने, और नहीं पूनम के सामने, असल में, कि आप सुनील को जानते हैं जी हाँ अच्छा यह क्या चो कहा सुनी चल रहेगी सुनील और पूनम के रिष्टे कैसे थे अब यह उनका परिवारी में अमला है इसमें लोग कोई जानकारी नहीं अच्छा क्या लोग कह रहे हैं कि सुनी से पहले वो चंदन वर्मा क्या गाउं तक किस पहुचे थे इस पर किसी को कोई जानकारी नहीं असल में चंदन कुछ बता नहीं रहा है और फूनम की मौत के बाद से उसके दिल में दफन राज उसकी चिता के साथ ही खत्म रहे हैं सुदामापुर गाउं में भी इससे लेकर चर्चा खुलेयाम तो नहीं है लेकिन तभी जुबान लोग दोनों के रुस्तों पर सुब्भुगाहट कर रहे हैं सुनील की मामी ने अभी बीच में कहा था इस कांड के लिए पूनम ही दोस्ती है क्योंकि वो चंदन को जानती थी सुनील तो बेकसूर मारा गे उसने कभी भी परिवार को इस बारे में नहीं बताए सुनील के दोस्तों का भी कहिना है कि सुनील कभी भी अपने जीवन की कहराईयों को नहीं बताते दामपत जीवन में क्या चल ला है उसके बारे में वे वो कभी नहीं बताते थे वो बहुत सांत रहते थे, लेकिन हाँ भीतर ही भीतर वो घुट रहे हैं, क्योंकि वो चंदन और पूनम की रिष्टे से बिल्कुल नाकुछ थे। इसी तरह पूनम की मा किस्टना ने भी एक बयान जारी किया था, कि पूनम को जबरन चंदन पाना चाहता था। नवरात पर एक जमीन का सिलन्यास होना था, जिसे सुनील ने खरीदा था, और उसमें चंदन गवाद था। लेकिन बताते हैं कि चंदन चाहता था कि जमीन पूनम के नाम था। लेकि सुनील के दिमाव में उच और। यह सुनील से आप परचिते थे? अगरे बच्पन से जानते थे उनको हमें अच्छा, आपके साथ पढ़ा वड़ा थे कहा हो? नहीं हमसे काफी बड़े थे लेकिन जानते थे बहुत पहले से अच्छा जो क्या कहा जा रहा है कि आप उनके परोसी हैं ये बता जा रहा है कि स Україल पूरके लिष्टे कैसे थे कई अब उब्ता सकते कि अब जो सुना जा रहा हुई इस से पहले पिसी पहले गया यह यह ता क्या कभी है आए हो है लेकिन हम लोग को जानकारी नहीं है चार साल पुराने इस विस्ते में परिवार के सदस गहराईयों को नहीं जाना चंदन हर हाल में पूनन को पाना चाहता था उसके लिए उसमें सारे हटकंडे अपना है बीच में सुनील ने आपत्ती जाहिर की उसने सुनील पर हमला कराना से यही कारणाहा आठा की पहले यह लोग गदा गंज के पास रहते थे जहां पर सुनील जब गाउं से सिरोतन गंज अपने स्कूल जाते थे तो वहां पर हमला कराएंगे इसकी रिपोर्ट गदागन ठाने में दर चुई लेकिन पुलिस ने कोई कारवाई नहीं की उसके बाद इंद्रानगर में मकान लिया और वहां भी सुनील आधमका जिस पर परिवार को इंद्रानगर छोड़के फिर सुदामापुर गाउं जाना पड़ा और सुदामापु परिवार के लोग नहीं जान सके कि चंदन आके घर क्यों आया उस दौरान तो यह समझा गया कि यह सुनील का कोई जान पहचान सक्स है लेकिन नहीं उनको मालूमी नहीं था कि चंदन की मुलाकाद चंदन की जानकारी चंदन का जो कनेक्शन है वो फूनन के साथ जब 18 अग मामले की तहरी सदर को तवाली में दी गई वेकिन पुलिस ने कारवाई नहीं की और 157 के तहट चंदन को एक क्लिंचिट दे दी इसके बाद चंदन के होसले और बढ़े और वो सिवरतन गन पहुंच गया जहां पर सुनील और उनका परिवार किराय के मिकान में रहता है बताते हैं कि चंदन बीच में चंदन काफी नाफ़स साथ दी और पूनम को लेकर जाए तो कि पूनम किसी पर तरीके से तुनील को नहीं चोड़ना चाहिए जरको चंदन चाहिए था उनसे छोड़ना हो और उसकी पढ़नती यह हुई कि तुनील पूनम और दोनों बेटियों की निर्मम तरीके से गोली मारगर अध्या देए बहुत सारे रहस अभी भी कायम है जिनका खुलासा होना बाकी है लेकि इतना तय है कि चंदन और पूनम की नजदीकियों ने कि इस बड़े खटना करम को अंजाम देने में महतुन हुमताई भाई यह बात गाओं के लोग और सुनील के परजन भी सिवकार करते है अगर आप यह वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें अगर आप फेस्बुक पर यह वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें